चीन के ग्वांगझाऊ में आयोजित एशियन गेम्स में अपने तीरंदाजी का लोहा मनवाने वाले भारतीय तीरंदाज आने वाले दिनों में यानी कि नवंबर में uttar pradesh में अपने तीरंदाजी का हुनर दिखाते हुए मिलेंगे। आपको बता दें कि national सीनियर तीरंदाजी प्रतियोगिता का आयोजन 25 नवंबर से 30 नवंबर के बीच uttar pradesh में Ayodhya में आयोजित की जाएगी, जिसका उद्घाटन खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करेंगे। वहीं इसका समापन केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर करेंगे। आपको बता दें कि इस पूरी प्रतियोगिता में 1100 तीरंदाज राष्ट्रीय स्तर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हिस्सा लेंगे, जिसमें 550 पुरुष और 550 महिलाएं होंगी। आपको बता दें कि इसके, इस प्रतियोगिता के तहत मिक्स्ड टीम और इंडिविजुअल इवेंट के गेम्स खेले जाएंगे, जिसमें इंडियन, रिकर्व और कंपाउंड स्तर की प्रतियोगिताएं होंगी। uttar pradesh की अगर बात करें तो uttar pradesh सरकार लगातार खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए और उनको बेहतर सुविधाएं देने के लिए काम कर रही है और इसी दिशा में जो है इस प्रतियोगिता का आयोजन जब uttar pradesh में होगा तो सबकी निगाहें uttar pradesh में होंगी और इस पे भी निगाहें होंगी कि किस तरीके से uttar pradesh में खेल के विकास के लिए और खिलाड़ियों के विकास के लिए काम किया जा रहा है। कुल मिलाकर देखा जाए तो एक बड़ा इवेंट uttar pradesh की रामनगरी Ayodhya में आयोजित होने जा रहा है, जिसमें खुद मुख्यमंत्री इसका उद्घाटन करेंगे। कैमरा पर्सन गौरव वर्मा के साथ मार्तंड सिंह, India News, लखनऊ।